लव मैरिज करने से आपको आपके माँ-बाप भी नहीं रोक सकते, यानी पसंद की शादी और पसंद के शख्स से, जिसे हमारे समाज में कहते हैं लव मैरिज, आप कर सकते हैं और आपको कोई भी नहीं रोक सकता, ना आपके माँ-बाप, ना आपके फैमिली मेंबर, क्योंकि इसका हक जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन आपको प्रोवाइड करता है और कॉन्स्टिट्यूशन आपको प्रोटेक्ट भी करता है। ऐसा जो है वो फैसला दिया है हाई कोर्ट दिल्ली ने। हाई कोर्ट ने ये कहा है अगर कोई शख्स किसी को पसंद करता है, यानी कोई लड़का किसी लड़की को पसंद करता है, अगर लड़की किसी लड़के को पसंद करती है तो उन्हें अपने माँ-बाप का भी डर नहीं है, वो शादी कर सकते हैं और कोर्ट उन्हें ये मान्यता देता है कि वो शादी कर कर अपना घर बसा सकते हैं। बस शर्त यह है कि वो दोनों बालिग होने चाहिए, उनकी उम्र जो है वो शादी के लायक होनी चाहिए, यानी आप जानते हैं कि बालिग क्या है, आप जो है वो शादी की उम्र के सीमित होने चाहिए, ये ना हो कि आप अंडर एज हो। और सबसे बड़ी बात है कि माँ-बाप आपको जो धमकी भरे कॉल्स करते हैं ना कि शादी करने के बाद अगर तुम करोगे ये हो जाएगा, तुम करोगे तो तुम्हें धमकी देते हैं ये हो जाएगा, बाहर कैसे निकलोगे, परिवार वाले कहते हैं कि कभी बाहर आकर बताना। कोर्ट अब इन सब की जिम्मेदारी ले रहा है और कोर्ट आपको जो है वो प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करेगा, ताकि जब आप शादी कर कर अकेले रह रहे हो, आपके परिवार का कोई भी सदस्य या आपके माँ-बाप ना तो आपको धमकी भरे फोन कर सके और ना ही आपको जान से मारने की धमकी दे सके और ना ही ऐसा कर सके कि कभी बाहर आओ तुम्हें देख लेते हैं। एक ऐसी ही प्ली जो है वो दायर हुई थी दिल्ली हाई कोर्ट में, जिसमें बताया गया था कि एक जोड़ा है जिसने शादी की थी और शादी के बाद लगातार उन्हें जो है परिवार की तरफ से हरासमेंट किया जा रहा था। लड़का और लड़की जो है वो दोनों ही अपने परिवार के साथ जो है वो नहीं रहते थे। लड़का लड़की को अकेले रखकर रहता था और आपको ये भी बता दें, उन्होंने कहा था कि हमें खतरा है कि कहीं हमें जान से जो है वो मार ना दिया जाए, इसीलिए हमें जो है प्रोटेक्शन चाहिए। तो बिल्कुल बिल्कुल कोर्ट ने उन्हें जो है वो प्रोटेक्शन ग्रांट की। वो उस प्रोटेक्शन के तले ही रहते थे, यानी जो उन्हें प्रोटेक्शन दी गई थी, जितनी फोर्स उन्हें दी गई थी उसी के नीचे रहते थे। लेकिन फिर भी उन्हें धमकी भरे कॉल्स आना और खास कर कर जो लड़की है उसके परिवार वालों का तंग करना कि तुम्हें हम देख लेंगे, कभी बाहर तो आओ, कहाँ छुप के रहती हो, कभी ना कभी बाहर तो आओगी, एरिया बहुत बड़ा है तो कहाँ छुप के रह लोगी, आज नहीं तो कल दिख जाओगी, फिर तुम्हें जान से मार देंगे। तो अब आपको बता दें कि ऐसा कुछ नहीं होगा। राइट टू मैरी यानी आपका हक है अप, अपने पसंद के शख्स से शादी करना और कोर्ट जो है वो आपको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है ताकि आपको कोई भी हार्म ना पहुंचा सके। लाइव लॉ की रिपोर्ट ये दावा करती है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक ऐसे केस में जो है वो प्रोटेक्शन दी है। हाँ, ये पहला केस नहीं है, इससे पहले भी बहुत से केस है कि आपको प्रोटेक्शन दी जाती है, लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने पूरी तरह से वाज़ेह कर दिया कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को दबा नहीं सकता, अगर बच्चे बालिग हो शादी करने के लिए, अगर बच्चे जो हैं वो शादी करना चाहे अपने पसंद की तो वो कर सकते हैं। लेकिन आपको बता दें कि ये जो जजमेंट है ये किसकी है? ये जजमेंट जो है वो तुषार राव गेडेला की है, जो जस्टिस हैं उन्होंने कहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है इन दोनों बच्चों का शादी करना और जितने तमाम बच्चे हैं अगर वो बालिग हैं, वो शादी करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। उन्होंने ये भी कह दिया कि इन्हें धमकी देना जो है वो परिवार को बंद करनी होगी और लोकल पुलिस ऑफिसर्स की इसमें मदद ली गई। कोर्ट में जब ये दोनों प्ली लेकर गए थे, यानी जब इन्होंने अर्जी दी थी, याचिका दी थी, इन्होंने प्रोटेक्शन मांगी थी, तो कोर्ट ने इन्हें प्रोटेक्शन भी दी थी। लेकिन कोर्ट ने इनके लिए एक क्या बीच में आपको बता दूं कि एक नया कानून क्या था, सुनिए। वो एक नया कानून था कि कोर्ट ने जो है इन्हें प्रोटेक्शन देने के बावजूद जिस एरिया में रह रहे थे उस एरिया के पुलिस ऑफिसर से संपर्क किया और कहा कि अगले 2 महीने तक पुलिस स्टेशन में इन दोनों की रिपोर्ट आनी चाहिए, ये ठीक है, पूरे दिन में इन्हें कितने धमकी भरे फ़ोन आए हैं और पूरे धम, अ, पूरे दिन में इन्हें किस किस ने जो है ला-, अ, हार्म पहुंचाने की यानी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। लाइव लॉ की रिपोर्ट और आपको बता दें बार बेंच की रिपोर्ट ये कहती है कि इन दोनों ने जो है अप्रैल में शादी की थी अपनी इच्छा के अनुसार और ये दोनों जो है एक दूसरे के साथ रह रहे थे क्योंकि ये बालिग थे, इसमें कोर्ट को भी कोई आपत्ति नहीं थी। और अगस्त में जो है लड़की पक्ष यानी जो लड़की के, लड़की की पार्टी थी उन्होंने जो है कहा था कि लड़की को ज़बरदस्ती कहा था कि तुम जो है वो फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट यानी एफआईआर दर्ज करवाओ लड़के के खिलाफ। लड़की ने कोर्ट में ये भी कहा कि मेरे माँ बाप ने यानी मेरी फैमिली ने मुझे जो है वो काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किया और कहा कि लड़के के खिलाफ तुम झूठी एफआईआर लगवाओ। मैंने वो झूठी एफआईआर लगवाई है और बिल्कुल फॉल्स केस है। कोर्ट ने उस लड़के से जो झूठी एफआईआर लगवाई गई थी उसे वापस ले लिया और अब लड़का जो है पूरी तरह से किसी भी केस में इन्वॉल्व नहीं है। शादी करना जो है वो दोनों का हक है, प्यार करना जो है वो भारत समाज की अगर हम बात करें लोग प्यार भी करते हैं और अगर प्यार किया है तो शादी भी ज़रूर होगी। कोर्ट कहता है कि प्यार करने से हम किसी को नहीं रोक सकते, फिर शादी करने से कैसे रोक सकते हैं, बशर्त यह है कि वो बालिग होने चाहिए, कोर्ट में जाके वो शादी करे और कोर्ट जो है उनकी प्रोटेक्शन की पूरी पूरी जिम्मेदारी लेता है कि हिफाजत जो है वो वही करेंगे। यानी लव मैरिज करने से अब आपको कोई नहीं रोक सकता, अपनी पसंद की शादी पसंद के शख्स से आप लोग कर सकते हैं।